हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel government job ka bhandar पे स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, पिछले दिनों जो Asc bangluru के अंदर एग्ज़ाम हुई थी भर्ती की, उसका अब result nahi aayega। ये देख के आपको भी शौक लगा होगा। तो दोस्तों बात ऐसी है कि अब काफ़ी दिनों के बाद ऐसा सुनने को आ रहा है कि इसका result nahi आ रहा है, क्योंकि जो भी कैंडिडेट थे, जितने कितने वैकेंसी थी, मतलब 450 के समथिंग वैकेंसी थी लगभग, मुझे कंफर्म नहीं है, वो आपको देख लेना है। तो इतनी वैकेंसी थी, उनकी लिस्ट बन चुकी है, सब कुछ तैयार हो चुका है, लेकिन उन वो result नहीं निका-, निकाल रहे। उसके पीछे एक ही रीज़न है, वो अब result निकालेंगे भी नहीं, क्योंकि दोस्तों वो जो डायरेक्ट ट्रेड टेस्ट होना है, जैसे अभी ड्राइवर वगैरह का हो चुका है, अभी क्लीनर का और भी जो वैकेंसी थी ट्रेड में, उन वैकेंसीज़ का उन, उन्होंने एक डिसाइड किया है कि वो डायरेक्ट ही एडमिट कार्ड भेज रहे हैं। समझ गए आप? उनका कोई लिस्ट विस्ट नहीं लगेगी। जो कैंडिडेट पास हुआ है उसका एडमिट कार्ड उसके घर पे आ जाएगा, उसको ट्रेड टेस्ट करने के लिए, ठीक है। उसको ट्रेड टेस्ट के लिए जाना होगा बेंगलुरु, वो लोकेशन दे देंगे कहाँ कहाँ किसका ट्रेड टेस्ट होना है, और आपको बस वेट करना है, मतलब 5 से 7 दिन के अंदर या तो आपका आ जाए, यदि आप पास हुए हैं तो आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, अन्यथा मान लेना कि आप इसी भर्ती में पास नहीं हुए और आप बाहर हो चुके हो। यही इसका लास्ट डिसीजन है, ठीक है। कहीं आप result का इंतज़ार करते रहें। तो मैंने आपको अपडेट दे दिया। अब मैंने आपको व्हाट्सअप और टेलीग्राम में बता दिया था कि, कि मैं आज शाम को डिस्कस करने वाला हूँ, क्यों करने वाला था, बट हुआ क्या कि मुझे इतना टाइम नहीं मिल पाया कि मैं आप कर सकूँ। अभी मैं टाइम निकाल कर बता रहा हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन कि अभी result nahi aayega उसका, और जो कैंडिडेट पास हुआ है उसका घर के घर पे ही आ जाएगा एडमिट कार्ड, ठीक है। और जैसे ही एडमिट कार्ड आता है 1-2 दिन में, मतलब 2-3 दिन में आ जाएगा, तो अब मैं उसका जो एडमिट कार्ड आया उसकी भी वीडियो अलग से बना दूंगा, ठीक है। बस आपको वीडियो पे चैनल पे बने रहना है। ये वीडियो मैं बहुत कम बनाता हूँ, उसके पीछे कारण अभी मुझे टाइम नहीं मिल पाता। जैसे भी कोई इन्फॉर्मेशन होगी आप तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, मैं वहाँ पे डायरेक्ट डाल देता हूँ। अगर वीडियो नहीं बना पाऊँ तो टेलीग्राम पे डाल देता हूँ, जो भी इन्फॉर्मेशन होती है आप उसको ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। और, और भी कोई इन्फॉर्मेशन होगी मैं आपको बताता रहूँगा। इससे कोई भी अन्य भर्ती हो जो भी हो तो आप उसको ज्वाइन कर लेना, और उसका एडमिट कार्ड आ जाता है 1-2 दिन में, या 2-3 दिन मान लो, 5-6 दिन तो लग ही जाते हैं आते आते। तो मैं उस जैसे एडमिट कार्ड आएगा मैं आपको उसकी वीडियो बना के दिखा दूंगा कैसा है, कितनी तारीख को होने वाला, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा, और आप बस आपको 5-7 दिन तक आपको अपने एडमिट कार्ड का इंतज़ार करना है। आ गया तो ठीक, वरना और देखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।